हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। और आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं Waaree Renewable Technologies के बारे में। बेसिकली Waaree Renewable Technologies से रिलेटेड कुछ बड़े-बड़े अपडेट्स हैं, कुछ बड़े-बड़े न्यूज़ हैं जिसको हम आज कवर करने जा रहे हैं इस वीडियो में। सबसे पहले आप समझ लीजिए कल Waaree Renewable Technologies को एक अच्छा ऑर्डर मिला था 90 करोड़ का, पर ये 90 करोड़ का ऑर्डर जो ड्यूरेशन है वो काफ़ी लंबा ड्यूरेशन है। ऐसा नहीं है कि इसे एक महीने या दो महीने में करके देना है। अगर हम आपको स्क्रीन पे ले चले और आज के इस पर्टिकुलर शेयर का अगर आप देखेंगे तो ये शेयर डाउनफॉल ही होता जा रहा है। तो आप कहेंगे कि इतना अच्छा ऑर्डर मिला फिर भी ये शेयर में इतना अच्छा डाउनफॉल क्यों हो रहा है। उसके पीछे बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। ये शेयर में ऑलरेडी प्राइस इंटैक्ट होगा, वो ऑर्डर का न्यूज़ आप हमारे डिटेलर्स के पास बहुत अ, अभी आया है, पर ऐसा भी हो सकता है कि ये पहले से बहुत लोगों को ये पता होगी ये ऑर्डर। और ये ऑर्डर बहुत बड़ा नहीं है, नाइन थर्टी मेगावाट्स के आसपास का ऑर्डर है। एक्चुअली ये डिसेंट ऑर्डर माना जाता है, छोटा भी नहीं है ये। तो 30 मेगावाट्स का ये ऑर्डर है। और अगर आप बात करेंगे ना तो बहुत, अ, क्लियरली तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि ये ऑर्डर जो है Waaree Renewable Technologies का 30 मेगावाट्स का ऑर्डर है जो आपको अभी हाँ फिलहाल रिसेंटली ही देखने को मिला था। और उस ऑर्डर से आपको एक बात बहुत क्लियर है कि ये ऑर्डर 90 करोड़ का है, ठीक है, 90 करोड़ का ऑर्डर है। और अगर टाइम बाउंड्रीज की हम लोग बात करें तो 2024 एंड 2025 का टाइम बाउंड्रीज है। ऐसा नहीं है कि इमीडिएटली इन्हें प्रोवाइड करना है, एक साल का ड्यूरेशन है, 2025 तक ये ऑर्डर चलेगा। तो ये ऑर्डर वैसा है। और अगर हम लोग बात करें आज के इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में तो आज ये शेयर 0.53% के आसपास फिर से डाउन है। और अगर बहुत, अ, बड़ी बात नहीं है, ये शेयर एक महीने में 5% ओवरऑल डाउन है, 6 महीने में अपने ऑल टाइम हाई से 40% के आसपास का डिप दिखा चुका है ये शेयर। और अगर आप इस शेयर की बात करेंगे, इस शेयर में रैली बहुत अच्छी आई थी। रैली इसलिए अच्छी आई थी क्योंकि 6 करोड़, 7 करोड़, 6000 करोड़, 7000 करोड़ के आसपास का ऑर्डर बुक था जो अभी प्रीवियसली हम आपको वीडियो में दिखाए हैं। ऑर्डर बुक से ही किसी भी शेयर में रैली आती है, ये जान लेना, ये बात समझ लेना बहुत ज़्यादा जरूरी है। इसी वीडियो में लोग बात करेंगे क्वार्टर वन का रिजल्ट इस पर्टिकुलर शेयर का कब आने वाला है। बेसिकली क्वार्टर वन का रिजल्ट इस प-, शेयर का एक बार क्वार्टर वन का रिजल्ट आ जाएगा तो आप इस शेयर में कुछ अच्छा एक्सपेक्ट कर सकते हैं। क्वार्टर वन का रिजल्ट एंड बजट, ठीक है, तो बजट तो हम लोग को पता है कि 22 जुलाई को आ रहा है, और क्वार्टर वन का रिजल्ट कब आएगा इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, ठीक है। अब थोड़ा सा चलते हैं इस शेयर का ऑर्डर हम लोग देख लिया, आज का वॉल्यूम देख लेते हैं, उसके बाद आज के Large Deal पर हम लोग आएंगे। तो आज का अगर हम वॉल्यूम देखें इस शेयर में तो बहुत कुछ खास वॉल्यूम नहीं था, 1 लाख का ही वॉल्यूम था, जहां पे ये शेयर में 4 लाख तक का वॉल्यूम रहता था। आज के, अ, आज के दिन इस शेयर में सिर्फ 1 लाख का वॉल्यूम था और वो 1 लाख का वॉल्यूम में ही ये शेयर ने, अ, क्लोजिंग दिखा दी है। उसके बाद अगर आप इस शेयर के Large Deal के बारे में बात करें तो एक दो, दो बड़े डील्स आए थे, दोनों बड़े डील सेलिंग के ही थे और मार्केट स्टार्ट होने से पहले ही सेलिंग का था। एक 959 पे आया था, एक टेन फोर, टेन जीरो फोर पे आया था, एक 10 करोड़ का था, एक 9 करोड़ का था। अगर आप इसके स्टार्टिंग प्राइस को देखेंगे तो 1955 के आसपास पे ये सेलिंग आई थी और उसके बाद से आप देख सकते हैं ग्राफ में आज के पर्टिकुलर शेयर में, शेयर के चार्ट में, वहाँ से ये शेयर अच्छी खासी डाउनफॉल देखने को मिला। 20 करोड़ के आसपास की सेलिंग आई थी जो लास्ट डील से आया था, ठीक है, 10 10 20 करोड़ के आसपास। अब हम लोग बात करते हैं इस पर्टिकुलर शेयर में सबसे बड़ा बिग बिग न्यूज़ के बारे में। तो ये शेयर एक्सपेक्ट, ये ये न्यूज़ फिफ्टीन ऑफ जुलाई का है। We are expecting one rupees per share का डिविडेंड मिल सकता है इस पर्टिकुलर शेयर में। उसका अभी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आना बाकी है। इस शेयर में प्रीवियस जो स्प्लिट हुआ था वो स्प्लिट हमें देखने को मिला था thirty first of March two thousand twenty four में, जहां पे ये share one raise to five में स्प्लिट हुआ था, ठीक है। और अभी आ, सुनने में आ रहा है, मतलब ये न्यूज़ है कि एक रुपीज़ का, एक रुपये का डिविडेंड आपको इस शेयर में देखने को मिलेगा। अब आ जाते हैं ये शेयर में, इस शेयर का बजट कब आएगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बजट कब आएगा, तो बजट के बारे में आपको बता दें, इस शेयर में बजट आएगा twenty fourth twenty second of July को डेफिनेटली बजट अनाउंस होगा। पर Q one result, Waaree renewable technology का Q one result, quarter one का रिजल्ट जो आएगा वो 24 जुलाई को एक्सपेक्ट किया जा सकता है। 24 जुलाई 2024 को क्वार्टर वन का रिजल्ट एक्सपेक्ट किया जा सकता है। और वहां पे एक एक्सपेक्टेशन है कि प्रोजेक्टेड 6% 7% के आसपास का हाइक इन्हें देखने को मिले इनके प्रीवियस क्वार्टर के कंपैरेटिवली थोड़ा सा इसमें अच्छा प्रोजेक्शन देखने को मिल सकता है। ये इकोनॉमिक टाइम्स का अपडेट है। और हम बात करें क्वार्टर प्रीवियस क्वार्टर के क्वार्टर वन में 2013 के क्वार्टर वन में इसलिए एक्सपेक्टेशन हो रहा है क्योंकि देखिए समर का ड्यूरेशन होता है, ठीक है, समर में सोलर प्लेट का इंस्टॉलेशन ज़्यादा अच्छे तरीके से हो सकता है। तो आप देखते हैं पिछले साल मार्च 2023 से में और जून 2023 में रेवेन्यू ऑलमोस्ट डबल हो गया था, ठीक है, यहाँ पे रेवेन्यू ऑलमोस्ट टू एक्स हो गया था पिछले साल के क्वार्टर वन के रिजल्ट में। तो ये एक्सपेक्टेशन इस साल के भी क्वार्टर वन में रिजल्ट में लगाया जा रहा है कि एक अच्छा स्पाइक देखने को मिल सकता है, जो कि जुलाई ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में जुलाई 24 तारीख को आएगा। जो 22 जुलाई को बजट है, 24 जुलाई को आ, इसका क्वार्टरली रिजल्ट है। तो ये दोनों फैक्टर जो है, ये टू फैक्टर्स जो है इस शेयर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वहां से ये शेयर एक अच्छा रैली दिखा सकता है, ठीक है। तो आपको ये बात समझनी होगी और बेफिक्र रहिए, ये शेयर फंडामेंटली साउंड है, फंडामेंटली अच्छे शेयर है। ऐसा नहीं है कि ये शेयर फंडामेंटल अच्छा नहीं है, इस शेयर में फंडामेंटली चीज़ें अच्छी नहीं है। ये शेयर के इन्वेस्टर्स को भी अगर आप देखेंगे, इन्वेस्टर पैटर्न के बारे में देखेंगे तो इसके प्रमोटर्स जो हैं वो प्रॉपरली इसके होल्डिंग्स को रखे हुए हैं। 75% के आसपास की होल्डिंग कंटिन्यूसली मेंटेन्ड है। उसके बाद इस पर्टिकुलर शेयर का बुक वैल्यू भी अच्छा है, ऑर्डर भी इस शेयर में रिकरिंग आ ही रहा है। तो और गवर्नमेंट भी इस पर्टिकुलर सेक्टर को लेकर, रिन्यूएबल सेक्टर को लेकर काफ़ी बुलिश है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं। अगर लॉन्ग टर्म विजन आप किसी भी इंडस्ट्री में लेके चलते हैं, लॉन्ग टर्म विजन आप किसी भी शेयर में लेके चलते हैं, तो आपकी ग्रोइंग, आपका ग्रोथ का जो प्रोबेबिलिटी होता है वो हाई हो जाता है, अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास काफ़ी ज़्यादा आते हैं। और इसी चीज़ के साथ मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much guys. अगर आपको लगता है कि ये चैनल वर्थ वाइल है तो आप डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिए, बाकी लोगों के साथ शेयर कीजिए, इस चैनल को शेयर कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए। और अगर आपको लगता है कि कोई भी कमेंट सेक्शन में आपका रिकमेंडेशन है, रिकमेंडेशन है, आपको लगता है कि किसी भी शेयर, किसी भी एनालिसिस, ईटीएफ या म्यूचुअल फंड में एनालिसिस करना चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much, bye bye.